नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में खास जानकारी हम साइनस के मरीजों के लिए लेकर हाजिर हैं। दोस्तों, अगर आप नहीं जानते साइनस की प्रॉब्लम क्या होती है तो चलिए सबसे पहले आपको बता देते हैं। दोस्तों, साइनस नेजल कंजेक्शन का ही एक प्रकार है जिसमें नाक के आसपास के पैसेज में सूजन हो जाती है। दोस्तों, ठंड का मौसम, धूल मिट्टी साइनस के प्रमुख कारणों में से एक है। स्वास्थ्य विशेषज्ञों के मुताबिक साइनस के लक्षण हर व्यक्ति में अलग-अलग हो सकते हैं। इस प्रॉब्लम में रोगी को हल्का बुखार आ जाता है और आंखों के पलकों के ऊपर या दोनों किनारों पर दर्द रहता है। इसके अलावा नाक बहना या नाक बंद हो जाना, ये भी साइनस के लक्षण हैं। तो दोस्तों, ये तो थी साइनस की बीमारी। अब आपको बताते हैं कि अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है तो ऐसे कुछ कुल मिला के पांच फूड आइटम्स हैं जिनको आपको बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, नहीं तो आपकी साइनस की प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ सकती है। अब किन किन चीज़ों से आपको दूर रहना है, कौन सी है वो पांच चीज़ें, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर आता है दही। दोस्तों, पेट के लिए दही के फायदे ज़्यादातर लोग जानते हैं, लेकिन साइनस के मरीजों के लिए दही खाना खतरनाक हो सकता है। साइनस के मरीज अगर दही का सेवन करते हैं तो इससे बॉडी में फ्लेम का उत्पादन होता है। ये कंजेक्शन की समस्या को बढ़ाने में कारगर होते हैं। अगर आप दही खाना भी चाहते हैं तो रात को इसके सेवन बिल्कुल ना करें, दही को बिल्कुल अवॉइड कर दें अगर आप साइनस के मरीज हैं तो। दोस्तों, दूसरी चीज़ जिनसे साइनस के मरीजों को दूर रहना है वो है आंवला। आंवला को कई बीमारियों से बचाने में हेल्पफुल माना जाता है, लेकिन साइनस के मरीजों को आंवला खाने से बचना चाहिए। कई मरीजों में आंवला के जूस के सेवन से गले में खराश और कंजेक्शन जैसी समस्या देखी जा सकती है। दोस्तों, कई मरीजों में आंवला के जूस को पीने के बाद गले में खराश और कंजेक्शन जैसी समस्या देखी गई है। ऐसे में जिन्हें गले में खुजली या फिर कोई दर्द महसूस होता है तो आंवले से आपको परहेज कर लेना चाहिए। दोस्तों, तीसरी चीज़ है टमाटर। कई लोगों में टमाटर खाने से सूजन की समस्या देखने को मिलती है। खास करके कच्चा टमाटर खाने से साइनस के जो मरीज है उनकी परेशानी खास तौर पर बढ़ सकती है, इसलिए साइनस के मरीज टमाटर का भी सेवन ज़्यादा ना करें। हाँ, साइनस की प्रॉब्लम अगर दूर हो जाए तो उसके बाद टमाटर खा सकते हैं। दोस्तों, अगली चीज़ आती है रेड मीट। जी हाँ दोस्तों, रेड मीट में प्रोटीन उच्च मात्रा में मौजूद होता है। इससे बॉडी में म्यूकस की अधिकता हो जाती है, साथ ही ये कंजेक्शन की समस्या को भी बढ़ाने में कारगर होता है। तो ऐसी सिचुएशन में साइनस के मरीजों को इस प्रॉब्लम के चलते रेड मीट का सेवन नहीं करना चाहिए। और दोस्तों, आखिरी चीज़ की बात करते हैं। आखिरी चीज़ है चावल। साइनस के मरीजों के लिए चावल का सेवन करना भी खतरनाक साबित हो सकता है। इससे इन्फ्लेमेशन बढ़ता है, साथ ही गले में खराश और नाक में परेशानी भी ज़्यादा होती है। हालांकि दोपहर के टाइम में आप कुछ मात्रा में चावल खा सकते हैं, लेकिन अगर साइनस की प्रॉब्लम है तो रेगुलर रूप से चावल ना खाएं और ख़ास तौर पर रात को चावल का सेवन ना करें। तो दोस्तों, देखा आपने, ये थी आज की इम्पोर्टेंट जानकारी साइनस के मरीजों के लिए कि उन्हें किन किन फूड से दूर रहना चाहिए, नहीं तो साइनस की प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ सकती है। तो दोस्तों वीडियो होती है यहीं समाप्त।
तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हर व्यक्ति तक ये वीडियो पहुंच पाए।